अस्सलाम वालेकुम। आज हम शुरू करेंगे antihypertensive drugs. वैसे ही जो हम अमूमन करते हैं ड्रग ड्रग्स करने से पहले हम करेंगे एंटी हाइपरटेंसिव क्या है, एंटी hypertension क्या है। hypertension तो आपने कहा सुना होगा कि इसका बीपी बढ़ जाता है, बीपी का मरीज़ है, ये तो आपने आम ही सुना होगा। अब hypertension क्या होगा, जिसका blood pressure अबव नॉर्मल हो जाए उसे हम कहते हैं हाई blood pressure या हाइपरटेंसिव पेशेंट। उसमें अब ये क्यों होता है, hypertension क्या है, जिसका blood pressure नॉर्मल हो। वैसे नॉर्मल क्या होता है, 120 बाई 80। systole का हमारे पास होता है 120, डायस्टोल का हमारे पास क्या है 80 मिलीमीटर ऑफ मर्क्यूरी। ये हमारे पास नॉर्मल blood pressure है। अगर हम क्या कहेंगे एलिवेटेड क्या होता है, अगर किसी पेशेंट में 120 से 129 तक blood pressure हो और ये लेस देन 80 ही रहे तो उसमें हम कहेंगे मिलीमीटर ऑफ मर्करी, तो उसे हम कहेंगे एलिवेटेड। ये हम इसीलिए क्लासीफाई करें ताकि हम ड्रग्स में हमारे लिए थोड़ा बहुत इजी हो जाए। स्टेज वन hypertension क्या होगी, एलिवेटेड। स्टेज वन hypertension क्या होगी, जिसका blood pressure 130 से 139 तक हो और 189 तक हो जाए या 90 तक, तो इसे हम कहते हैं स्टेज वन hypertension. स्टेज टू hypertension क्या होती है, जिसका blood pressure ग्रेटर या इक्वल हो 140 के या 150 160 तक भी हो जाता है अमूमन आम पेशेंट्स में, और ये 90 ग्रेटर देन 90 या इक्वल टू 90 हो जाए, उस पेशेंट को हम कहते हैं स्टेज टू hypertension. अब hypertension क्या काजेस क्या होते हैं, या तो पेशेंट एक्सरसाइज करे अमूमन उसका बीपी बढ़ जाता है, या तो वो सोडियम हाई डाइट ले रहा है जिसमें सोडियम हाई है वो डाइट ले रहा है, या पोटेशियम डाइट उसकी कम है, तो ये सब हो सकता है। हमारे पास स्मोकिंग है, वेट लॉसेस, इससे पेशेंट का हाइपर blood pressure बढ़ सकता है। अब हम क्या करेंगे, पेशेंट को कहेंगे सोडियम की जिसमें सोडियम कंटेंट कम है वो डाइट ले, जैसे कि बनाना हो गया हमारे पास जिसमें पोटेशियम ज़्यादा है, चीज़ें ज़्यादा खाए, अपनी जो लाइफ स्टाइल है उसमें कंट्रोल करें, एक्सरसाइज थोड़ी बहुत करें, अपने डाइट पे कंट्रोल करें, लाइफ स्टाइल को करें, ज़्यादा स्ट्रेस ना ले, वेट लॉस करे अगर ओबेज है तो। ये सब hypertension के लिए हम कहते हैं उसे। पहले हम ये कहते हैं जिसका थोड़ा बहुत एलिवेटेड होता है या स्टेज वन होता है उसमें हम कहते हैं कि अपने लाइफ स्टाइल को मेंटेन करे, स्ट्रेस ना करे और पोटेशियम रिच डाइट ले, जैसे बनाना हो गया, वेट लॉस करे अगर ओबेज है तो, सोडियम जिसमें कम है, नमक का इस्तेमाल कम करे हम कहते हैं। और एक दो अगर स्टेज वन है तो एक दो ड्रग भी देते थे हम। अब ड्रग से पहले हम देखते हैं दो वर्ड्स आप अमूमन देखेंगे यूज़ होते हैं। एक होता है कार्डियक आउटपुट एक होता है टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस। अगर हम स्पेसिफिक बात करें, हमने कहा था डायस्टोल और systole pressure होता है। systole का मतलब क्या है, जब हमारे हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उस वक्त का pressure को हम कहते हैं systole, और हमारी रिलैक्स वाली कंडीशन को कहते हैं डायस्टोल। ठीक है, अब जो कार्डियक आउटपुट होता है वो मेनली सिस्टोलिक blood pressure को कंट्रोल करता है, और जो हमारे पास टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस है वो डायस्टोलिक blood pressure को कंट्रोल करती है। हम जो blood pressure है वो सब आर्टरी से, आर्टीरियोल से, कैपिलरी से नहीं कर सकते। मेजर जो हमारे पास आर्टरीज है उससे हम blood pressure देखते हैं। अब हम क्या होते हैं, मेजर आर्टरी जैसे ब्रेकियल आर्टरी हो गई अमूमन, वहाँ से हम देखते हैं, वहाँ से हम blood pressure देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, कार्डियक आउटपुट का क्या होता है, जैसे ही हमारी हार्ट की कॉन्ट्रैक्टली होती है तो नेगेटिव आयोनिक कॉन्ट्रैक्ट ही कम होगी, मीन्स नेगेटिव आयोनोट्रोपिक इफेक्ट हुआ, जिसकी वजह से कार्डियक आउटपुट कम हो जाता है, सिस्टोलिक blood pressure कम हो जाएगा। और हम अब क्या करेंगे, दो चीज़ें देखेंगे और इसमें दो चीज़ें और भी हमारे पास आएंगी, प्री लोड और आफ्टर लोड। ये हम फिजियोलॉजी में सब कर चुके हैं, यहाँ पे सिर्फ थोड़ा रिवाइज कर रहे हैं। प्री लोड और आफ्टर लोड। प्री लोड क्या होता है, जब हमारी हार्ट वेंट्रिकल जो रिलैक्स हो रहे होते हैं उसमें जो फिलिंग pressure होता है, जो फिलिंग हार्ट जितना ब्लड फिल हो रहा है उसे हम कहते हैं प्री लोड। फॉर सपोज ये हमारे पास एट्रिया है और ये वेंट्रिकल्स हैं, यहाँ पे आपको पता है वेल्व्स होते हैं, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड। तो ये जब रिलैक्स होते हैं तो एट्रिया में से ब्लड आता है वेंट्रिकल्स में। ये जो रिलैक्स वेंट्रिकल होते हैं और इसमें जो फिलिंग का होता है हार्ट pressure, उससे हम कहते हैं प्री लोड। और आफ्टर लोड हमारे पास क्या है, resistance against which it pumps, mainly ये कहते हैं। ये क्या होता है कि, अ, हमारे पास ब्लड आ गया वेंट्रिकल्स में, वेंट्रिकल्स में ब्लड आ गया हमारे पास। अब ये, अ, रेजिस्ट मतलब क्या, किसी चीज़ को रोकना। आफ्टर लोड मीन्स ये पंप करने के बाद हमारे पास कितना ब्लड रह जाता है या कितना रेजिस्टेंस रह जाती है, कितनी रेजिस्टेंस से वो ब्लड पंप करेगा, उसको हम कहते हैं आफ्टर लोड। ये कुछ पॉइंट्स थी जो अब ड्रग्स में आएंगी, तो इसीलिए हमने थोड़ी डिस्कस कर ली। अब हम देखते हैं मैकेनिज्म क्या है इसके। अब हमारे पास मैकेनिज्म क्या है जिससे blood pressure कंट्रोल होता है, तो दो मेनली मैकेनिज्म हमारे पास होते हैं। ये हमारे पास एक तो होता है बैरो रिसेप्टर और दूसरा हमारे पास होता है रेनिन एंजियोटेंसिन। हम इसको थोड़ा-थोड़ा देख लेते हैं। वैसे हमारे पास जो blood pressure होता है वो डायरेक्टली रिलेटेड होता है cardiac output and total peripheral resistance. इन दोनों में से कोई भी चीज़ बढ़ेगी, अगर कार्डियक आउटपुट बढ़ रहा है तब भी बीपी बढ़ जाएगा, अगर टोटल पेरिफेरल रेजिस्टेंस बढ़ रही है तब भी बीपी बढ़ जाएगा। बैरो रिसेप्टर क्या है, इसमें मेन पॉइंट ये तो हमारे पास मूवमेंट टू मूवमेंट रेगुलेशन के लिए होता है।
मूवमेंट टू मूवमेंट अगर एमसीक्यूज में आ जाए मूवमेंट टू मूवमेंट रेगुलेशन के लिए कौन सा सिस्टम होता है? बेरो रिसेप्टर। ये क्यों मूवमेंट टू मूवमेंट रेगुलेशन के लिए होता है? क्योंकि ये सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक की एक्टिविटी को चेंज करता है, इसलिए ये मूवमेंट टू मूवमेंट रेगुलेशन के लिए होता है। ये क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे आपको पता है हमारे पास प्रेशर सेंसिटिव न्यूरॉन्स होते हैं, कैरोटिड बॉडीज, कैरोटिड साइनसेस होता है एरोटिक आर्च में, तो वहाँ पे अगर कोई भी blood pressure थोड़ा भी कम हो जाएगा तो वो सेंस करता है, जिसकी वजह से हमारे इम्पल्स जाएंगे कार्डियोवास्कुलर जो सेंटर्स होते हैं हमारे पास स्पाइनल कॉर्ड में, वहाँ जाएंगे और स्पाइनल कॉर्ड में होते हैं और सिंपैथेटिक एक्टिविटी को बढ़ा देंगे, जिसकी वजह से वेजो कंस्ट्रक्शन हो जाएगी और blood pressure बढ़ जाएगा। और या तो सिंपैथेटिक एक्टिविटी इंक्रीज हो जाए सिंपैथेटिक एक्टिविटी, या तो पैरासिम्पैथेटिक एक्टिविटी डिक्रीज हो जाए, जिसकी वजह से वेजो कंस्ट्रक्शन होगी और हमारा blood pressure बढ़ जाएगा। ये है बैरो रिसेप्टर मैकेनिज्म, हमने किया हुआ है तभी मैं जल्दी जल्दी थोड़ा थोड़ा बता रही हूँ बस। रेनिन रेनिन एंजियोटेंसिन ने हमने पढ़ा भी है, किडनी में भी पढ़ा है, अभी भी पढ़े, थोड़ा करेंगे। रेनिन क्या होता है? या तो बीटा वन रिसेप्टर्स जो हमारे पास होते हैं उसकी स्टिमुलेशन हो, या तो फिर लो आर्टी आर्टीरियल pressure हो जाए जिसकी वजह से रेनिन रिलीज होता है। रेनिन क्या करता है? हमारे पास एंजियोटेंसिन है जो पोटेंट वेजो कंस्ट्रक्टर है, उसको वन में से टू में कर देता है, एंजियोटेंसिन वन में से टू कन्वर्ट कर देता है बाय एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। आपने देखा होगा ड्रग्स में angiotensin converting enzyme blockers, angiotensin receptor blockers, ये हम करेंगे। एंजियोटेंसिन टू में कर देता है जो कि हमारे पास पोटेंट वेजो कंस्ट्रक्शन है, वो पोटेंट वो कंस्ट्रक्ट करवाता है आर्टीरियोल्स और वेन से, जिसकी वजह से बीपी बढ़ जाता है। या तो ये क्या करेगा, अल्डोस्टेरोन की स्टिमुलेशन करवाएगा, रिलीज करवाएगा, और जिसकी वजह से वो रीनल सोडियम रीएब्जॉर्प्शन करवाएगा और pressure हमारे पास बढ़ जाएगा। सोडियम की रीएब्जॉर्प्शन करवाता है और blood pressure हमारा ये बढ़ जाता है। ये थोड़ा शॉर्ट में ही है, बस यही सिस्टम है। अब हम देखते हैं इसमें ट्रीटमेंट स्ट्रेटजीज क्या हैं, कौन कौन सी क्लासेस हम यूज़ करेंगे, उसमें हम फिर ड्रग्स भी डिस्कस करेंगे। Thank you very much.